हेलो एवरीवन, आज हम गणित में यूनिट थ्री कुछ लेना कुछ देना में पेज नंबर थर्टी टू यानी बत्तीस पर आए हुए हैं। इसमें हम जोड़ और घटा के कुछ सवाल देखेंगे। इसमें सबसे पहले एक उदाहरण दिया गया है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। उदाहरण सैतालीस बराबर सैतीस जमा दस। यहाँ पर सैतालीस को कैसे दिखाया गया है? सैतीस जमा दस, यानी कि सैतालीस में इकाई कितनी है? सात और धाई कितनी है? चार। यहाँ पर चार धाई थी तो इसमें से एक धाई अलग कर दी है तो यहाँ पर कितनी धाइयां रह गई? तीन। तो यहाँ पर आ गया सैतीस। तो इस प्रकार ढाई में से एक ढाई निकाल लेने पर सैतालीस को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, सैतीस जमा दस। अब आगे हमें बोला गया है सैतीस जमा नौ को कैसे लिखेंगे। तो सैतीस जमा नौ को लिखने के लिए साथ में ये भी पूछा है क्या इसके लिए कोई छोटा रास्ता है। पहले तो हम सैतीस जमा नौ को डायरेक्ट ही जोड़ते हैं। सैतीस जमा नौ कितने होंगे? हम इकाई को इकाई में ही जोड़ेंगे। सात और नौ सोलह, सोलह का छह का हासिल एक, तीन और एक चार, तो हमारा उत्तर आया छियालीस। इसके लिए और भी पूछा गया क्या इसके लिए कोई छोटा रास्ता है। तो छोटा रास्ता के लिए क्या कर सकते हैं हम, ऊपर सैतालीस का योग दे रखा है सैतीस जमा दस, तो यहाँ पर सैतीस जमा दस सैतालीस होता है, तो सैतालीस घटा एक, सैतालीस घटा एक भी क्या होगा हमारा छियालीस। तो छोटा रास्ता ये भी हो सकता है कि हम ऊपर वाले से ही छियालीस को निकाल लें। अब दिया गया है पैंसठ घटा तीस, या तो हम क्या कर सकते हैं पैंसठ और तीस को ऐसे ऊपर नीचे इकाई और धाई में लिखकर ऐसे करके घटा लें। पांच में से जीरो गए पांच, छह में से तीन गए तीन, तो हमारा उत्तर आया पैंतीस। लेकिन इसके साथ ही अगर हमें ऐसे दिया गया है तो हम ऐसे ही लिखे हुए का भी अभ्यास करेंगे। इकाई में से इकाई घटाते हैं, पांच में से जीरो गए पांच, और ढाई में से ढाई घटाते हैं, छह में से तीन गए तीन, तो भी हमारा उत्तर आया पैंतीस। आगे है छियालीस जमा इक्कीस, तो छियालीस जमा इक्कीस के लिए क्या करेंगे हम इसी प्रकार इकाई में इकाई जोड़ेंगे और ढाई के अंक में ढाई का अंक जोड़ेंगे। यहाँ पर कितनी इकाई है? छह। यहाँ पर कितनी इकाई है? एक। तो छह जमा एक कितने होते हैं? सात। और यहाँ पर कितनी धाइयां हैं? चार। यहाँ पर कितनी धाइयां हैं? दो। चार जमा दो छह। तो हमारा उत्तर आया सड़सठ। अब इसी के ऊपर लिखा गया है, क्या यह आसान रहेगा कि हम पहले छियालीस जमा बीस कर लें? तो छियालीस जमा बीस करने के लिए भी हम क्या करेंगे? इकाई में इकाई जोड़ते हैं पहले, छह जमा जीरो छह और चार जमा दो छह। तो यहाँ पर आ गया हमारा छियासठ। तो छियासठ में यहाँ पर देखिए छियालीस जमा बीस है और यहाँ पर छियालीस जमा इक्कीस है। तो यानी कि छियालीस ये वाला, ये वाली संख्या सेम है, एक जैसी है और यहाँ पर एक बढ़ा कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम छियासठ जमा एक सड़सठ भी कर सकते हैं। तुम ये कैसे करोगे? यहाँ पर दिया गया है सतासी घटा तीस। तो यहाँ पर सतासी घटा तीस निकालने के लिए हम पहले यहाँ पर देखें कितनी इकाइयां हैं? सात। और यहाँ पर कितनी इकाई है? जीरो। तो इकाई में से इकाई घटाएंगे तो सात घटा जीरो कितना आएगा? सात में से जीरो गए तो सात, और आठ में से तीन गए तो ढाई में से ढाई घटाएंगे, आठ में से तीन गए तो आठ घटा तीन तो पांच। तो हमारा उत्तर आया सत्तावन। अब आगे देखते हैं। अब देखिए छियासठ घटा और यहाँ पर एक बॉक्स दिया गया है और बराबर है ग्यारह, कि छियासठ में से क्या घटाएं कि हमारा उत्तर ग्यारह आए। तो छियासठ में से क्या घटाने पर हमारा उत्तर ग्यारह आएगा? अब छियासठ में से हम ग्यारह घटाकर देखते हैं। तो छियासठ में से ग्यारह गए तो हमारा उत्तर क्या आएगा? छह में से एक गया पांच और छह में से एक गया पांच, तो हमारा उत्तर आएगा यहाँ पर पचपन। देखिए अब छियासठ में से पचपन घटाते हैं तो हमारा उत्तर क्या आएगा? ग्यारह। अब आगे है पैंतालीस में क्या जोड़ें कि हमारा उत्तर निन्यानवे हो जाए। तो पैंतालीस में हम क्या जोड़ें कि हमारा उत्तर निन्यानवे हो जाए। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि निन्यानवे में से पैंतालीस घटाकर देखेंगे तो हमारी ये वाली संख्या आ जाएगी। तो निन्यानवे में से पैंतालीस घटाते हैं तो इकाई में से इकाई घटाएंगे। नौ में से पांच गए चार और नौ में से चार गए पांच, तो हमारा उत्तर आया चौवन।
आगे है कि 26 में क्या जोड़ें कि पिचहत्तर आए। 26 में से क्या 26 में क्या जोड़ें कि पिचहत्तर आए। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे कि पिचहत्तर में से 26 घटा देंगे तो यहाँ पर हमारा उत्तर आ जाएगा। तो इकाई में से इकाई घटाते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर ये इकाई का अंक इस इकाई के अंक से बड़ा है तो इस प्रकार हम ऐसे लिखकर घटाकर देखते हैं। तो घटाएँगे तो ये देखो ऊपर वाली इकाई का अंक छोटा है, नीचे बड़ा है तो हम क्या करेंगे, बोरो करेंगे, हासिल लेंगे। तो सात से हासिल लिया मैंने, यहाँ पर रह गया छह और यहाँ पर हो गया पंद्रह। पंद्रह में से छह गए तो कितने आएँगे, नौ, और छह में से दो गए तो कितना आएगा, चार। तो हमारा उत्तर यहाँ पर क्या आ जाएगा, उनचास। क्या आ गया, उनचास। अब आगे है कि इक्कीस कितने में से इक्कीस घटाएँ कि हमारा उत्तर पैंतीस बन जाए। तो इसको अब हम क्या करेंगे कि ये इक्कीस यहाँ पर लेके जाएँगे इधर, तो क्या हो जाएगा, ये जोड़ जा, जुड़ जाएगा। तो पैंतीस में हम इक्कीस जोड़ेंगे तो हमारा उत्तर क्या आएगा, इकाई के अंक में इकाई जोड़ते हैं, पांच जमा एक छह, तीन जमा दो पांच, तो हमारा उत्तर आया छप्पन। छप्पन में से इक्कीस घटाकर देखते हैं तो हमारा उत्तर क्या आएगा, छह में से एक गया पांच और पांच में से दो गए तीन, तो इस प्रकार हमारा उत्तर आया पैंतीस। आगे है नौ में कितना जोड़ा जाए कि उत्तर छत्तीस आए। तो छत्तीस लाने के लिए अब हम क्या करेंगे कि ये संख्या इधर छत्तीस के पास जाएगी तो इधर जमा की है तो इधर क्या हो जाएगी, घटा की हो जाएगी। तो छत्तीस में से नौ घटा कर देखते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, सत्ताईस। सत्ताईस में अगर हम नौ जोड़ दें तो हमारा उत्तर छत्तीस आएगा। फिर है चालीस में क्या जोड़ें कि हमारा उत्तर छिहत्तर हो जाए। तो छिहत्तर में से अगर यहाँ पर बराबर के निशान से इधर ये जमा की संख्या है तो इधर जाके ये क्या हो जाएगी, घटा की। तो यहाँ पर हम छिहत्तर में से चालीस घटा कर देखते हैं तो क्या आएगा हमारा उत्तर, छह में से जीरो गई छह और सात में से चार गए तीन, तो हमारा उत्तर आया छत्तीस। आगे है पचास में क्या जोड़ा जाए कि अट्ठानवे हो जाए? तो अट्ठानवे करने के लिए यहाँ पर क्या करेंगे, बराबर के निशान से इधर ये पचास का जमा का है तो इधर आके बराबर से इधर आके ये क्या किस चीज का हो जाएगा, घटा का। तो अट्ठानवे में से हम पचास घटा कर देखते हैं तो हमारा उत्तर आ जाएगा। तो आठ में से जीरो गई आठ और नौ में से पांच गए तो चार, हमारा उत्तर आया है अड़तालीस। नेक्स्ट है सत्तावन में से क्या घटाएं कि बीस रह जाए। तो सत्तावन में से क्या घटाएं कि बीस रह जाए। अब सत्तावन में से ये देखिए बीस इधर जमा का है तो इधर आके घटा का हो जाएगा, यानी कि सत्तावन में से बीस घटा कर देखना है। तो सत्तावन में से बीस घटाते हैं तो सात में से जीरो गए सात और पांच में से दो गए तो तीन। यहाँ पर हमारा उत्तर आया सैतीस। इस प्रकार आज हमारा ये पेज नंबर 32 कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसका हम बहुत सारा अभ्यास करेंगे। इससे संबंधित आपको अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दिए जाएंगे जो कि आपको अपनी नोटबुक में सॉल्व करने हैं।